एक दिन की नई खबरे पाने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि इसकी वज़ा से आप और हम जुड़े रहें और आप तक नई नई खबरे पहुंच पाएं हलो गैज मैं खुशी रवापता स्वागत करती हूँ है जी नियूज में आज मैं आप लोगों को एक ऐसे ऑफिसर की बारे में बताने जा रही हूँ जो की IPS ऑफिसर है शिव दिप लांडे वो अच्छली अपनी जो की सैलरी की जो आधी कमाई है वो अच्छली में वो दान कर किन लोगों को पता है कि हमारी जो की सरकार हैं हमारी जो पुलीस दिपार्टमेंट है इनकी जो चवी है हमारे उपर इतनी ज़्य जदा अच्छी नहीं और कोई भी actually में पुलिस डिपार्टमेंट का चहरा तक नहीं देखना चाता और कभी कबार उनको जब चहरा देखना पड़ जाता है तब वो लोग ही बोलते कि पुलिस की चकर में कभी नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि पुलिस करप्ट होती है बहुत ही जादा घूस खाती है तो लैस इन सब चीजों के बीच में हमारे सामने कुछ ऐसे ओफिसर आते हैं जो कि इन सब छवियों को काफी ज़दा खतम कर देते हैं यानि कि उनका जो प्रैजन्स रहता है जब हम उनके बारे में सुनते हैं जैसे कि आज हम लोग बात करें हैं शिवदी प्लानडे के बारे में यह IPS ऑफिसर है इनके जो पिता जी है वो एक किसान है नहीं काफ़ी सदा मेहनत की इनके जो भाई के भाई है और भाई में से दो भाई हैं और यह सबसे बड़े भाई हैं और यह 2016 बैच के IPS ऑफिसर है प अभी यह महरास्टर में IPS पत्पे हैं और उसे दौरान ही इनकी 2014 में शादी हुई और इनके फ्रेंड की एक शादी में इनकी मुलाकात महीं के महरास्टर के एक मंत्री की बेटी से हुई जिनका नाम है ममता और वो ममता के साथ प्यार में पड़े फिर उसके बाद शादी हो मैं दबंग बनाया है पर मैं दबंग नहीं हूं मैं बस लोगों की बस help करता हूं और यह आपनी सालरी के 60% जो भाग है वो गरीबों में बांट देते हैं और काफी सारे ऐसे योजन है जिसमें यह पाटिस्पीड करती है और वहां पर जाके वह लेक्टर देती हैं सबको ब बबाई तेक किर नमश्कुर्ण